यह जो हमारा पकिंग मशीन है स्क्रबर पकिंग मशीन बहत बढ़ ऑप देख रहे हो बहुत ऑच्छी पौली आंच्केस बैंट्यнес अध्यीक मशीन है यह हमनेखेंगे कि यह जो मशीन है और सिर्फ पर किन दो सेकेन्ड केसर फूर बिलिष्ट्र जिपका देगा इंडिया में पुछे इसक्ट мо fishermen चीपका देगा अभी में आपको दिखाना चाहूंगा की ये जो मशीन है इसमें यहाँ पर डिजिटल निटर दिया हो एसवा है मतलब कि मतलब कि यहाँ से आप दाउन कर सकते हो यहाँ से ज़िदा कर सकते हो निसा से कर सकते हैं और यह स्बूद बगला है दो यह उंग्ली पर चलता है यह उंग्ली से छलता आ वेसा स्जूध उनदेटेC जो है अमने स्क्रबर्द काई के आंदर रख दिये है अभी पूरा पर दे तेर इस करबर्स है अब जो है हम यह मशीन में डालेंगे सिर्थ दो सेकंड में हीट का सील कर देगा है यह जो मशीन है है हमारा सिर्फ दो सेकंड में है यह हमने रखा है और देखना आप देखो वह गया मतलब साइरन बज गया आप सिर्फ दो सेकंड में हीट कर दिया है हुआ है कि आप देख सकते हो कि हमने अंग कि अधा है उसका क्लेटी भी बहुत बढ़्य अब देख सकते हो जो सीलिंग होए पर्फेक्टolina हुआ है जो में ही पहुत पहुत ही बढ़िया क्लेटी का हीटी कीया है यह मशीन के अंदर अभी चलिन हम देखते हैं यह जो हमारा न giornक्तर हिना है उसकी मद्द से में हम गरब मशाला करते हैं तो वह भी हम देखते चलो देखते हैं अब हमने देखा कि यह क्रत किया हुआ है अभी हम इसमें सारी त्सकर्ञोख को गए नों हो गया सब कुछ अलग अलग पेक किया तो चलिए हम इसको पेक करते हैं सिफ दो सेकंड में एक और चीज में इसमें बताना चाहूंगा आपको कि सीलिंग होते ही इसमें साइरन बच जाता है मतलब कि ओटोमेटिक साइरन के आवाज आ जाती है तो हमें पता चल जाएगा कि सीलिंग ह मशिन whatnot रहे हो गया है दूसरी या जो प्लेट है वह इसमें देखेंगे की अपने अब सेट करेगा मतलब की ओस सेंसरर लगाए है मशिन के अंदर ओस सेंसर है जीनकी मदद से वह 이 मेंटेन करता है ताकी हमारा जो सिलिंग है वह भूत ही तरीके से हो चलिए आए और देखते कि कैसे 2 टोता है अभी यह और रगया मजिन को पुछ किया बहुत स्मूथ है मशीन भी एक दो मिया मतलब इट हो गया देखते है अब यह जो उने मशाला किया है उनका क्वालीटी देखते कि प्रीट साइड है यह कि यह आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी क्वालीटी काम ने जो मशीन है बहुत ही बढ़िया काम करता है कि इसके अंदर प्रेसर देने की भी जुरूद नहीं आपको और बहुत ही स्मूध तरीके साथ इसके अंदर काम कर सके